तो Hello and Welcome Back दोस्तों जैसा आप लोग देख सकते हो इस लेडी के पूरे ही बैक साइड पे देखे बहुत सारे कीड़े लग चुके हैं जो कि हम लोग रिमूव करेंगे इसको डिप क्लिन के साथ तो देखे हमारा वैक्यूम जो कि जिंगे वाले कीड़े को उठा उठा के फेकेगा और देखे दूसरे वाले कीड़े को पकड़ा और इसको भी देखे सेब तरीके से रिमूव गर चुका है अब ये लाश्ट वाला और इस वाले कीड़ों को भी पकड़ा और ये वाला कीड़ा भी बहुत ही सेप तरीके से वाक्यूम की सफाई से गिर चुका है और देखिए हमारा गेड़ा सा वाला कटल था जो कि बहुत ही सेप तरीके से रिबू कर चुका है कुछ कीड़े को केदे के हमारा कटर भी बहुत ही चाकू की तरह काम कीया है काटके फेक हुआ कुछ कीड़े को और यह भी कुछ गिनुर्ण टाइब कीड़े थी जो कि यह भी रिमूब सुके है और समतरीके से हैंड वाला चाकू हमारा आया और देखिए ये गिनरे टाइक कीड़े को एक ही बार में रिमूव कर चुका है एक भार में और देखिए हमरा क्रोमौ रला चाको भी बहुत ही शेफ तरीके से कुछ कीड़ी को रिमूव करrend चुका है कि बार में और ये कुछ रिक के चूले वाले कीड़े थे जो कि ये भी रिबू हो चुके हैं और देखिए ये लिजुली जी वाले कीड़े थे जो कि ये भी से तरीके से कड़ चुके आ गया हमारा बेल्ट सा और ये एक ही वाले कीड़े को एक ही बार में काट की रिमूग कर चुका है पूरा का पूरा और देखिए बैक साइड वाले कीड़े को एक ही बार में काट की रिमूग कर चुका है और ये कुछ गिनोरे टाइब के कीड़े थे जो कि ये भी रिमू हो चुके हैं आगे हमारा पत्रोला चाकू ये रेट वाले होल वाले कीड़े को एक ये बार में रिमू कर चुका है पूरा का पूरा और ये छोड़े छोड़े मैंगोर्स को बहुत ही सेफ तरीके से रिमू कर चुका है और ये हमारा गोल्डे रोला चाकू बहुत ही सेफ तरीके से काम किया अपना तो देखिए एक जगह दवाई पढ़ चुकी है बहुत ही सेफ तरीके से और दूसरी जगह भी देखिए दवाई पर चुकी है बहुत ये ओसम और लुक तरीके से आगे हमारा कॉटर बूल्ड रोई तो टाइमर चलने देते हैं टाइमर चला देते हैं हम लोग तो टाइमर चल रहा है आप लोग देख सकते हो पूरे ही फ्रॉंट साइब पे और पूरे ही चेश्ट पे देखिए बहुत सारे कीड़े लगे हैं वह भी गिनरे डाइब के तो देखिए हम लोग बहुत सेब तरीके से चाकू के मादन से इसे रिमूग करेंगे आगे हमारा हैंड वाला चाकू और ये मस्टिस्क वाले कीड़े को बहुत सेब तरीके से रिमूग कर चुका है एक यवार में और ये कुछ बड़े वाले कीड़े थे जो कि ये भी रिमूग हो चुके हैं एक ही बार में और ये देखिए मैंगोड भी थे जो कि ये भी रिमूग हो चुके हैं और ये चोटे-चोटे गोले वाले मैंगोड देखिए जो कि इसको भी हम लोगों ने रिमूग कर दिया है पूरा का पूरा और देखिए ये गिनोरे टाइब के एक कीड़े थे जो कि ये भी रिमूग हो चुके हैं बहुत ही सेप तरीके से और देखिए रिती लवला चाकू हमारा बहुत ही सेप तरीके से रिमूग किया कुछ कीड़े को और कुछ काड़े दार वाले कीड़े थे जो कि ये भी हमारा चाकू बहुत ही सेप तरीके से निकाल चुका है पूरा का पूरा और देखिए बहुत ही सेप तरीके से हम लोगों ने टीप क्लीन करना है इसके पूरे चेस्ट का और देखिए पूरे मैन के पूरे ही देखिए हैंड वाले कीड़े को निकाल दिये हम लोगों ने अब ये चेस्ट वाले के कीड़े को अब लोगों ने किनों ने टीप की निकाल दिया है और ये भी होल टाइप की कीड़े को एक ही बार में फिनिस करके हम लोगों ने निकाल दिया इसको भी अब एक जगह दवाई लग चुकी है और दूसरे जगह भी देखिए दवाई हम लोगों ने बहुत ही सेफ तरीके से लगा दिया है बहुत ही ऑसम तरीके से आ गया हमारा कॉटन मूल रूई तो टाइमर चलने देते हैं तो फारिली काई साब लोग देख सकते हो है टाइमर चल रहा है बहुत ले के पूरे ही पेट पर देखिए बहुत सारे कीड़ लग चुके हें जो कि देखिए हम चिम्टी के मादन से बहुत ही सेप तरीके से रिमूव कर रहे हैं और देखिए हमारा देखिए चिम्टी पकड़ा रेड़ वाले किडिये को और देखिए बहुत ही सेप तरीके से रिमूव कर चुका है अब यह हमारा आगे बेलचा वला चाकू और देखिए बहुत ही सेप तरीके से काड़ के पूरा का पूरा गिरा चुका है इसको आगे हमारा दूसरा उलचाकू और ये पेट पे लगे हुए कीड़े को एक ही बार में फिनिस करके गिरा चुका है और ये मस्तिस्क वाले कीड़े हैं जो कि अभी रिबू हो चुके हैं आगे हमारा हैंड़ वाला चाकू देखिए हमारा हैंड़ वाला चाकू बहुत ही सेफ तरीके से बहुत सारे मैंगोट्स वाले कीड़े को गिराया और ये भी कुछ ब्लैक वाले कीड़े को भी रिबू कर चुका है पूरा का पूरा और ये कुछ रेड़ वाले कीड़े थे जो कि ये रेड़ वाले कीड़े बहुत ही खताना को थे इसको भी रिमू कर चुका है और ये कैपसूल वाले कीड़े थे जो कि ये भी गिर सुके हैं बहुत ही ओसम तरीके से तो देखिए पूरे के पूरे कीड़े गिर सुके हैं आगे अधिती लगा चाकू हमारा और ये ट्राइफोफोबिया वाले कीड़े के ये की बार में रिबू करके गिरा सुका है और देखिए गिनरे डाइफ के कीड़े को एक ही बार में रिबू करके चुका है और ये चोटे-चोटे मैंगोर्स से जो कीड़े को भी रिबू करके हम लोग आगे हमारा दवा लग चुका है और दूसरी जगे भी दवाई लग चुकी है अब लोग देख सकते हो आगे हमारा कॉटर मोड रोई तो टाइबर चल देते हैं तो टाइबर चलने के बाद देखते हैं हमारा फाइनल रिजल्ट क्या निकाए हेलो गाइस जैसे देख सकते हो लड़की के पूरे ही बैक साइड पे बहुत ही जादा गिनाड़े टाइब की कीड़े लग चुके हैं जो कि हम चाकू के मादव से रिमूव करेंगे आज तो देखिए हमारा चाकू बहुत ही सेब तरीके से रिमूव कर चुगा है कुछ कीड़े को अगे दूसर वाला चाकू और यह होल वाले कीड़े को एक बार में काटकी निकाल चुका है हैंड वाला चाकू आया हमारा पर पर वाले कीड़े दोट पर में काटकी रिमूव कर चुका है पूरा का पूरा और ये रेड़ वाले होल वाले कीड़े को यही परमिकाट की रिमूव कर चुका है पूरा का पूरा और ये टाइपो फोबिया वाले कीड़े थे जो कि ये रिमूव हो सुके हैं बहुत ही से तरीके से तो देखिए हमारा चाबू बहुत ही से तरीके से कुछ कीड़े को काट की निकाल चुका है और ये काटे वाले कीड़े लग चुके थे इसके पूरे ही बैक साइड पे उसको भी रिमूव किये और देखिए ये वाला भी कीड़ा गिर सुका है कटके और ये मैंगोर्स भी रिबू हो सुके है और सम तरीके से और ये च्छड़े च्छड़े फंगल थे जो कि ये भी रिमू हो चुके हैं एक ही बार में तो देखिए बैक साइड पे लगे हुए कीड़े रिमूव हुए बहुत सारे एक ही बार में और ये वाले कुछ कीड़े थे जो कि ये भी रिमू हो चुके हैं सिल्वर वाला चाकू आया हमारा हाँ और देखिए बहुत सेफ तरीके से पूरे भी बैक साइड को हम लोग वान णнов हमारा दवाई बहुत सेफ तरीके से अग भी हमारा कॉटन मूल ड्रुई जो की टाइमर चलाएगा तो टाइमर देखिए चलना चालो हो गया 321 गयों दोस्तों जैसा अब लोग देख सकते हो लड़की के पूरी ही बैक साइड पे देखे बहुत ही तगड़े वाले कीड़े लग चुके हैं जो कि हम चाकू के मादम से अब इसका पूरा फुल ट्रीट में करेंगे हम लोग तो देखे हैंड वाला चाकू हमारा बहुत ही सेव तरीके से रिमूव कर रहा है छोटे-छोटे कीड़े को आगे हमारा दूसरा वाला चाकू यह भी देखे बहुत ही सेव तरीके से काट चुका है कुछ कीड़े को आगे पतला वाला चाकू हमारा और ये रेड़ वाले गिलोने डाइब गीड़े को एक ही बार में रीमूँ कर चुका है बहुत ही से तरीके से और ये कुछ डेंजरस वाले गीड़े थे जो कि ये भी रीमूँ हो चुके हैं आगे हमारा बहुत बहतरी नवला चाकू ये बहुत ही से तरीके से किनर डाइब गीड़े को काड़ चुका है आगे हैंड वला चाकू हमारा और ये काटेदार वाले कीड़े को सेफ तरीके से रीमूँ कर चुका है बहुत ही सेफ तरीके से तील वला चाकू आया हमारा और ये भी कुछ गिनरे डाइब की कीड़े थे जो कि ये भी रीमूँ हो चुके हैं आगे हमारा पत्र वला चाकू जो कि देखिए मैंगोर्स को एक ही बार में काट के रिबू कर चुका है और ये बेरे की छोटे-छोटे मैंगोर्स वाले कीड़े को भी रिबू कर चुका है आगे गुल्डन जाकू और देखिए मस्तिस्क वाले कीड़े को एक ही बार में काट के रिबू कर चुका है और देखिए काटेदार वाले कीड़े पे रिबू हो चुके हैं अब आगे हमारा दवा और दूसरी जगे भी दवाई लग चुकी है हमारा तो आग गया हमारा कॉटन गूल रूई आ गया है अब हम लोग टाइमर चला देंगे तो टाइमर चल रहा है देखिए बहुत ही सेब तरीके से हम लोग टाइमर भी चला रहे हैं और इसका फाइनल रिजल्ट हम लोग दे देखेंगे तो फाइर लिगा है